हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी और कैसे चल रही है आपकी नवरात्रि की तैयारी? नवरात्रि की तैयारी जम के तो हो रही है ना? तो जब हम जम के तैयारी करते हैं तो उसके साथ साथ हमें हमारा स्टेमिना भी जो है अच्छे से बनाए रखना रहता है। तो इसीलिए मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ एकदम स्वादिष्ट और स्टेमिना से भरपूर ऐसा rajgira halwa. जी हाँ, ये एक उपवास के लिए, व्रत के लिए परफेक्ट डिश है और बनाने में भी काफ़ी आसान है और टेस्ट में तो ये वाह वाह लिए बिना नहीं रहती। तो आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करना और रेसिपी अच्छे से जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखना। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो ये rajgira halwa जो है कैल्शियम से भरपूर है और व्रत के लिए ये एक परफेक्ट डिश है। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं किस तरह से हम बना सकते हैं rajgira halwa.
Rajgira halwa बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटोरी Rajgira, एक कटोरी चीनी, आधे कटोरे जितना शुद्ध घी, थोड़े से Badam और Ilayachi पाउडर और दूध। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं रजगीरा हलवे की रेसिपी। सबसे पहले यहाँ पे मैंने दूध गर्म करने को रख दिया है। ये याद रहे कि दूध अच्छे से गर्म होना चाहिए तो हमारा हलवा जो है अच्छा बना। दूध गर्म होता है तब तक हम एक कढ़ाई ले रहे हैं और कढ़ाई में अब मैं घी डालूंगी। घी जो है हम अपने हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे आधी कटोरी से थोड़ा कम घी डाला है। घी की मात्रा जो है कम या ज़्यादा हम कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने घी डाल दिया है। अब घी को थोड़ा सा मेल्ट होने देना है। जैसे ही घी अच्छे से गर्म हो जाए उसमें हम अब डालेंगे Rajgira का आटा। दोस्तों ये याद रहे कि Rajgira का आटा जब डालते हो तब वो अच्छे से भुना हुआ चाहिए, घी में अच्छे से फ्राई होना हुआ चाहिए। और वो फ्राई हुआ है या नहीं वो हम उसके गोल्डन कलर से देख सकते हैं। अब मैं इसको अच्छे से घी में मिक्स कर दूंगी। ये देखिए यहाँ पे मुझको थोड़ा सा ड्राई लग रहा है तो इसमें अब मैं और थोड़ा सा घी डाल रही हूँ क्योंकि ये काफ़ी ड्राई है। तो आप बीच में से भी घी डाल सकते हो। और अब मैं इसको फिर से मिक्स कर रही हूँ। तकरीबन दो से तीन मिनट लगते हैं इसको अच्छे से लो फ्लेम पे मिक्स करने के लिए। ये आप देख सकते हो कि हलवे का जो कलर है, आटे का जो कलर है वो पहले वाइट था, अभी वो हल्का ब्राउन होने लगा है। जैसे ही हल्का ब्राउन कलर आ जाए आटे में हमको Sugar डाल देनी है।
ये याद रहे कि जब हम नॉर्मल सूजी का हलवा बनाते हैं तब हम पहले आटे को फ्राई करते हैं, सूजी को फ्राई करते हैं, फिर दूध डालते हैं और उसके बाद हम चीनी डालते हैं। लेकिन रजगीरे के हलवे के लिए हमें आटा जैसे ही थोड़ा सा भुन जाए उसमें तुरंत ही चीनी डालनी है। इससे जो है फ्लॉक्यूल्स नहीं बनते, इससे जो है गुठलियाँ नहीं बनती हलवे में और हलवा बहुत स्मूथ बनता है। ये देखिए तकरीबन तीन चार मिनट हो चुके हैं और यहाँ पे हमारा जो आटा है वो बहुत अच्छे से भुन गया है, बहुत बढ़िया ऐसा गोल्डन ब्राउन कलर आया है। अब गैस को हमें बंद कर देना है और गरम-गरम दूध तीन से चार स्टेप में हमें उसमें डालना है। ये देखिए मैंने फर्स्ट स्टेप में डाल दिया और थोड़ा सा उसको स्टर किया। फिर से मैं दूध डाल रही हूँ। इस तरह से हमको कंटिन्यूस स्टरिंग करना है, कंटिन्यूस जो आटे को मिक्स करना है और दूध उसमें डालते जाना है। ये देखिए अच्छे से ये मिक्स हो रहा है और अब मैंने इसमें सारा दूध डाल दिया। ये याद रहे कि आपकी जो आ, हलवा हिला रहे हो तो वो बीच में बंद मत करिए, कंटिन्यूस हलवे को जो है हिलाते रहिए ताकि गुठलियाँ भी ना बने और अपना हलवा जो है स्मूथ बने। परफेक्ट, मैंने यहाँ पे दूध डाल दिया है और हलवा अच्छे से बन रहा है। प्रॉपर मिक्सिंग करते रहना है। अब मैं गैस लगा दूंगी और अब मैं प्रॉपर मिक्सिंग कर रही हूँ। गैस की जो फ्लेम है वो मिड ही रखनी है। परफेक्ट, ये देखिए आप देख सकते हो कितना स्मूथ और बढ़िया हलवा बना है। अब इसको हम थोड़ी देर पकने देंगे। मिक्स करने के बाद इसमें मैंने थोड़ी सी इलायची पाउडर डाल दी और अगर आप बादाम डालना चाहते हो तो बादाम डाल सकते हो या कोई भी दूसरे ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हो जो अभी अवेलेबल हो। तो ये मैंने बादाम डाल दिए और अब मैं हलवे को थोड़ी देर पकाऊंगी। तो ये देखिए दो मिनट के लिए मैंने ऐसे ही हलवे को लो फ्लेम पे छोड़ दिया है। अब तकरीबन दो मिनट हो चुके हैं। परफेक्ट, हमारा गर्मा गर्म हलवा एकदम तैयार है। बहुत ही बढ़िया दिख रहा है, बहुत ही यम्मी दिख रहा है और उसका ब्राउन कलर भी परफेक्ट आया है। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा गर्मा गर्म रजगीरा का हलवा तैयार है कि जो नवरात्रि के लिए एकदम बेस्ट डिश है। आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और आपके कमेंट्स मुझको कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। इस वीडियो को हम पहुंचाते हैं वन थाउजेंड लाइक्स पर, तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। ऐसे ही नए नए नवरात्रि के वीडियोस के लिए आप चैनल देखते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।